नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम बात करेंगे भारतीय इतिहास में राजा, किसान और नगर के संबंध में। और ये इस सीरीज का पांचवा भाग है जिसमें हम जानेंगे आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएं, नगर, व्यापार और सिक्कों का प्रयोग। ये समय है लगभग 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक का, लगभग 1200 वर्षों का समय है। और इस बीच में हमने पहले देखा था राजा और किसान के संबंध में, और आज हम देखेंगे कि किस प्रकार के नगर होते थे। तो नगर जो होते थे इस समय पर, यहाँ आप देख सकते हैं हमने जो टाइम स्केल बनाया हुआ है उसमें आप देख सकते हैं कि विभिन्न शासकों का शासन रहा है इस समय पर, और अलग-अलग तरीके से लोगों को समय बिताना पड़ा है, अपना व्यापार इत्यादि राजाओं के हिसाब से लोगों को परिवर्तित करना पड़ता था। साथ ही जो साम्राज्य के नियमावली होते थे और व्यवस्थाएं होती थी, साथ ही साथ जो टेक्नोलॉजी होती थी उसके आधार पर भी लोगों को कार्य करना होता था। और ये सारी बातें पता चली हैं विभिन्न अभिलेखों से। जो अभिलेख मिले हैं उनको पढ़ा गया है और उन अभिलेखों से ये सारी जानकारियाँ मिली है, जो कि इतिहास का प्रमाण अभिलेख होते हैं, शिलालेख होते हैं और उस समय पे मिली हुई वस्तुएं और खंडहर जो बचे होते हैं उनसे जाना जाता है। तो जो ये समय था, इस समय पे बहुत सारे नगरों का विकास हुआ। तक्षशिला, मथुरा, कन्नौज, उज्जैनी, भरूच कच्छ, सोपारा पैठन, कुडुमनाल, पुहार, धान्यकटक, शिशुपालगढ़, चंद्रकेतुगढ़, राजगीर, महास्थान, विदिशा, कौसंबी, श्रावस्ती, वैशाली, वाराणसी, पाटलिपुत्र, ये जो शहर है, नगर हैं, जो लगभग सभी जगह फैले हुए हैं, पूरे देश में इनका अस्तित्व है। और सबसे बड़ी परेशानी यहाँ पर ये है कि इन नगरों में बहुत सारे नगर अभी भी बसे हुए हैं, अर्थात जब उनको उनका अध्ययन किया जाता है तो बहुत सारी चीज़ें परिवर्तित हो जाती है समय के साथ साथ, और फिर पहचानना मुश्किल हो जाता है कि क्या रहा होगा और क्या है आज की स्थिति पर। तो पुराने समय की बहुत सारी चीज़ें लोग या तो पुराने वस्तुओं को फेंक देते हैं या कि उनको इस प्रकार से परिवर्तित कर दिया जाता है कि उनको पहचानना मुश्किल हो जाता है। और इस प्रकार से जो इतिहास है उसे पहचानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण साक्ष्य अभिलेख बचते हैं जो उस समय के मिलते हैं। तो ये अभिलेख हैं, उनके आधार पर लोगों को जाना जाता है, लोगों को पहचाना जाता है और उनकी सभ्यता का ज्ञान किया जाता है। तो जो नगर थे, जो अभिलेखों से मिला है, उसमें पता चला है कि मुख्य तौर पे ये महाजनपदों की राजधानियाँ थीं। जो महाजनपद थे, 16 महाजनपद थे, उनकी राजधानियाँ नगरों के रूप में विकसित हुए और उन स्थानों पर लोगों ने अधिक से अधिक अपना वास करना प्रारंभ कर दिया, घर बनाने प्रारंभ कर दिए और सभ्यताएं अस्तित्व में आ गई। इसके साथ साथ अधिकतर जो नगर हैं वो ऐसे स्थानों पर बसे हुए हैं जहाँ संचार के साधन अर्थात आने जाने की व्यवस्था अच्छे स्तर पर रही होगी। और बहुत सारे प्रमाण ऐसे भी मिले हैं कि जो नदी और सड़क से जुड़े हुए स्थान हैं वे ही ज़्यादातर विकसित हुए हैं नगरों के रूप में। साथ ही साथ जो नगरों की राजधानियाँ थी, नदियों से उनको रास्ता मिलता था, साथ ही कुछ स्थानों पर समुद्री मार्ग भी बना हुआ था। ये जो केंद्र थे, ये जो स्थान थे, वे विकसित हुए थे व्यावसायिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक सत्ता के केंद्र के रूप में। चूँकि यहाँ पर जो कि शासक थे और जो कंट्रोल करने वाले लोग थे, उन नगरों के और उन सभ्यताओं के, उन राज्यों के, उनका निवास स्थान और मुख्य तौर पे रहने का स्थान ये नगर होते थे। तो इसीलिए इन्हें व्यावसायिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक केंद्र के रूप में समझा जा सकता है। ये जीवंत केंद्र थे और यहाँ से पूरा संचालन होता था पूरे राज्य का। जो नगरीय जीवन है, नगरों में रहने वाले लोग हैं, वे देखा जाए तो जो राजा थे और शासक वर्ग थे वो किलों में रहते थे, किलोबंद नगरों में रहते थे। नगर को घेरा जाता था सुरक्षा की दृष्टि से और भी अन्य महत्वपूर्ण कारणों से इन्हें घेरा जाता था। पूरी योजना बनाई जाती थी नगरों में किस प्रकार से रहना है, किस प्रकार से लोगों को घर बनाना है, तो बहुत हद तक ये कंट्रोल होता था शासकों का और किले के रूप में घेरा जाता था। चूँकि व्यापक स्तर पर खुदाई करना संभव नहीं है, लोगों का निवास आज भी है, इस कारण बहुत सारे पूरा अवशेष नहीं मिल पाए हैं। लेकिन जो अवशेष मिले हैं उनमें बहुत सारे अवशेष ऐसे हैं जो उत्कृष्ट बर्तनों इत्यादि के हैं, जिनका प्रयोग बहुत ही संभ्रांत परिवार के लोग और उच्च वर्ग के लोग किया करते रहे होंगे, क्योंकि इनकी पॉलिशिंग बहुत अच्छी है। इसके साथ साथ जो तरह तरह के गहने हैं, सोने चांदी, कांस्य के, तांबे, हाथी दांत, शीशे, इन सभी से बने हुए बहुत प्रकार के गहने मिले हुए हैं। साथ ही उपकरण, हथियार, बर्तन, सीप और पक्की मिट्टी के भी पदार्थ मिल जाते हैं और वस्तुएँ मिल जाती हैं जो उपयोग किया जाता था उस समय पर, अर्थात ईसा पूर्व 600 से लेकर 600 ईस्वी तक। और इनकी कार्बन डेटिंग इत्यादि वगैरह भी की जाती है, जिससे पता चलता है कि ये वस्तुएँ कितनी पुरानी हैं और जाना जाता है कि इन वस्तुओं का प्रयोग उस समय पर किया जाता था। साथ ही शिलालेख इत्यादि में भी इनका वर्णन लिखा होता है कई स्थानों पर और उनसे इन चीज़ों को पहचाना जाता है। कुछ दानात्मक अभिलेख मिले हुए हैं जिसमें दान करने के बारे में दिया गया है कि किस प्रकार से दान किया जाता है, दाता के नाम के साथ साथ उनके व्यवसाय और इसके साथ में उस समय पर उपलब्ध धोबी, बुनकर, लिपिक, बढ़ई, कुम्हार, स्वर्णकार, लौहकार, अधिकारी, धार्मिक गुरु, व्यापारी और राजाओं के अलावा उत्पादकों और व्यापारियों के संघों का भी विवरण इन अभिलेखों में मिलता है और कभी कई जगहों पर नाम भी प्रस्तुत होता है कुछ लोगों के विवरण के साथ साथ। तो ये जो उत्पादक व्यापारी हैं, इन्हें श्रेणी कहा जाता था और ये विभिन्न प्रकार के उपकरण इत्यादि का प्रयोग करके सामान लाते थे, कच्चा माल लाते थे और बहुत सारे चीज़ें तैयार कर बेचते थे और लेकर जाते थे। और उस समय पर चूँकि लोहे का आविष्कार हो गया था, इस कारण लोहे इत्यादि का भी प्रयोग किया जाता था बहुत हद तक उपकरण इत्यादि में। और देखा जाए तो एक सभ्यता बहुत हद तक विकसित हो गई थी, नगरों को लोगों ने रहना प्रारंभ कर दिया था, लेन देन चालू हो गया था और इसके साथ साथ मोहरों का भी प्रयोग इस समय पर चालू हो चुका था। उसके संबंध में भी आपको बताएंगे किस प्रकार से ये होता था। तो ये जो थे लोगों के जीवन और रहने का तरीका। इसके बाद आती है बात व्यापार की। तो किस प्रकार का व्यापार ये लोग करते थे। व्यापार जो है वो करने के लिए नदी मार्गों और भूमार्गों का जाल बिछा हुआ था। बहुत हद तक लोगों ने चक्के का भी प्रयोग प्रारंभ कर दिया था, साथ ही जानवरों का भी प्रयोग करते थे, घोड़े, हाथी सभी का प्रयोग करते थे, बैलगाड़ियों का प्रयोग किया जाता था, साथ ही नाव बनाने की कला इन्हें आती थी, जहाज भी बना सकते थे। तो इन सभी के माध्यम से व्यापार किया जाता था और सभी तरफ जाल बिछ गया था। न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी अरब सागर से होते हुए दक्षिण अफ्रीका और पश्चिम एशिया तक जाया जा सकता था। साथ ही बंगाल की खाड़ी से चीन और दक्षिण पूर्व एशिया तक जाते थे। चूँकि इन मार्गों पर जाने के लिए व्यवस्था करनी पड़ती थी शासकों को, इस कारण शासक इन मार्गों का प्रयोग करने के बदले धन वसूलते थे और कर वसूलते थे और इनसे आर्थिक स्रोत जुटाते थे और फिर इन सब का प्रयोग करके साथ ही साथ कुछ सहायता और कुछ सुरक्षा भी शासक वर्ग के द्वारा प्रदान की जाती थी। जो मुख्यतः व्यापार देखा गया है तो रोमन साम्राज्य में काली मिर्च, मसाला, कपड़े और जड़ी बूटियों को भेजा जाता था क्योंकि वहाँ पर इनकी बहुत मांग होती थी और भारत में बहुत मात्रा में ये सब चीज़ें उत्पन्न होती थी, लोग इनका व्यापार करते थे। साथ ही बैलगाड़ी, घोड़े और खच्चरों को प्रयोग किया जाता था और इन जानवरों के प्रयोग से अलग-अलग तरह के वाहन चलाए जाते थे और उनसे एक स्थान से दूसरे स्थान सामानों को ले जाया जाता था। व्यापार के लिए सिक्के का प्रचलन प्रारंभ हो गया था, तो इससे विनिमय में आसानी होती थी। जो वस्तु विनिमय है उसमें बहुत सारी परेशानियां होती थी, लेकिन सिक्के के प्रचलन से बहुत हद तक आसान हो गया था। सिर्फ एक तरफ से वस्तुओं को ले जाना पड़ता था, दूसरी ओर से सिक्के आ जाते थे। इस प्रकार से काम बहुत आसान हो गया था। साथ ही साथ ये जो सिक्के हैं ये पूरी तरह से मान्य होते थे, राजाओं के द्वारा इनको प्रमाणित किया जाता था। इस कारण ये पूरी तरह से व्यापार के लिए उपयोग करने प्रारंभ हो गए थे। सिक्कों को राजाओं ने जारी किया था, अतः उनकी मान्यता के संबंध में कोई परेशानी नहीं होती थी। कुछ सिक्के जो हैं स्थानीय व्यापारी, धनपतियों और नागरिकों ने भी जारी किए हों, ऐसा संभव है, क्योंकि अलग तरह के सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। लेकिन ज़्यादातर सिक्के जो है वो ऐसे सिक्के हैं जो कि राजाओं ने जारी किए थे। साथ ही साथ सोने के भी सिक्कों का प्रयोग किया जाता था, व्यापक तौर पे किया जाता था और इससे समझा जाता है कि सोना एक बहुमूल्य वस्तु है और जब सोने के सिक्कों का प्रयोग किया जाता था तो इससे ये पता चलता था कि बहुत बड़े व्यापक पैमाने पर व्यापार होता था और बहुमूल्य वस्तुओं और भारी वस्तुओं को, भारी मात्रा में वस्तुओं को विनिमय किया जाता था, चूँकि प्रयोग किया गया है सोने के सिक्के इत्यादि का। इन सिक्कों में राजाओं के चित्र बने होते थे और इसके साथ साथ बहुत से अभिलेख लिखे होते थे। कुछ सिक्के आहत सिक्के के नाम से जाना जाता है। जो आहत सिक्के हैं उनको मौर्य वंश के शासकों ने बनाया, ऐसा प्रतीत होता है। जो पुरातत्वविद हैं उन्होंने देखा है कि आहत सिक्के पर इन्हें ठोक कर और पीट कर बनाया जाता था, अतः इन्हें आहत सिक्के कहे जाते हैं। इसी प्रकार से कुछ सोने के सिक्के प्रथम शताब्दी ईस्वी में कुषाण शासकों ने जारी किए थे। सोने के सिक्के पर व्यापक प्रयोग से पता चल रहा है कि बहुमूल्य वस्तुओं का व्यापार किया जाता है। साथ ही साथ जो व्यापारिक तंत्र है वो राजनीतिक सीमाओं से नहीं बंधा होता था, वे अपना व्यापार करते थे। एक प्रमाण मिला है कि रोमन साम्राज्य से आपस में आदान प्रदान किया जाता था दक्षिण भारत के लोगों के द्वारा, लेकिन आपस में कोई इनके बीच सत्ता का सामंजस्य नहीं था, एक सत्ता नहीं थी, लेकिन व्यापार किया जाता था। तो इससे पता चलता है कि जो व्यापारी वर्ग है वो सीमाओं में नहीं बंधा था, वे अपना व्यापार अपने आधार पर करते थे। सरकार को वे अपने ओर से जो शासन था उसे कर इत्यादि देते थे और व्यापार करते थे। साथ ही साथ कुछ सिक्के मिले हैं, गुप्त शासकों ने जारी किया था, जो सिक्के सोने के मिले हैं उसमें से कुछ पे गुप्त शासकों का चिन्ह बना हुआ है, उनकी लिपि में लिखा गया है। साथ ही छठवीं शताब्दी जब आई, अर्थात लगभग ईसा से 600 वर्ष बाद, अर्थात 600 ईस्वी में सोने के सिक्के मिलने कम हो गए। बहुत सारे कारण इसके बताए जाते हैं। साथ ये भी माना जाता है कि चूँकि रोमन साम्राज्य का कामकाज बहुत हद तक प्रभावित हो गया था, रोमन साम्राज्य का पतन हो गया था और इसके कारण सोने के सिक्के मिलने कम हो गए थे, व्यापार का स्तर थोड़ा कम हो गया था और सोने के सिक्के का प्रयोग करना कम हो गया था। साथ ही साथ शासकों की प्रतिमा और नाम के साथ भी सिक्के बनाए गए थे, जिसमें शासकों की फ़ोटो बनी होती थी, नाम लिखे होते थे। हिंदू यूनानी शासकों ने ये जारी किए थे। दूरवर्ती व्यापार रोमन साम्राज्य के पतन के बाद कम हो गया था, जिससे राज्यों, समुदाय और क्षेत्रों की संपन्नता पर असर पड़ा। चूँकि बहुत सारी बहुमूल्य वस्तुएँ रोमन साम्राज्य से आती थी तो इनका आना कम हो गया और व्यापार भी बहुत कम हो गया और संपन्नता कम हो गई थी। साथ ही साथ कुछ सिक्के मिले हैं पंजाब और हरियाणा के, योद्धे कबायली गणराज्यों ने भी ये सिक्के बनाए थे, इनको भी व्यापार करना था तो इन्होंने भी अपने सिक्के बनाए हुए थे। तो राज्यों, समुदाय और क्षेत्रों की संपन्नता व्यापार से होती है। व्यापार बहुत हद तक कम हो गया था। 600 ईस्वी आते आते व्यापार कम हो गया था। चूँकि व्यापार ही रीढ़ होती है किसी भी अर्थव्यवस्था की और इनके कम हो जाने से कार्य प्रभावित हो रहा था। तो ये था 600 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी के बीच। और ये समझना भी बहुत ज़रूरी है कि किन चीज़ों का आयात निर्यात किया जाता था। तो जो बहुमूल्य वस्तुएँ हैं उनका भारी मात्रा में विनिमय किया जाता था, जिसमें काली मिर्च, दालचीनी और मसाले इत्यादि है वे भेजे जाते थे। साथ ही साथ सिक्के, पुखराज, सुरमा, मूंगे, कच्चे शीशे, तांबे, टीन और शीशे को मंगाया जाता था। इसी प्रकार उच्च कोटि के मोती, हाथी दांत, रेशमी वस्त्र, विभिन्न प्रकार के पारदर्शी पत्थरों का आयात होता था। इसके साथ साथ हीरे और काले नग और कछुए की खोपड़ी का भारी मात्रा में आयात होता था। चूँकि ये सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा बहुमूल्य हैं, इस कारण इनका लेख शिलालेख में होता है। साथ ही साथ मूंगे के कम मूल्यवान पत्थरों से बनाए जाने वाले मूंगे का उद्योग भी देखा गया है, बनाने का तरीका मिला हुआ है, प्रति साक्ष्य मिले किस प्रकार से मूंगे के कम मूल्यवान पत्थर बनाए जाते थे। इसके साथ साथ जो यहाँ से जाता था सामान वो है काली मिर्च और मसाला तथा कपड़े और जड़ी बूटी, जो कि यहाँ पर बहुत प्रचुर मात्रा में होती थी। यहाँ की ज़मीन बहुत उर्वरा थी और इसके कारण इस प्रकार के प्राकृतिक संसाधन बहुत मात्रा में मिलते थे, जिन्हें नाव के द्वारा और विभिन्न प्रकार के संचार माध्यमों के द्वारा भेजा जाता था और इसके लिए संचार माध्यमों की व्यवस्था भी की जाती थी। साथ ही साथ अनेक प्रकार के सामान का व्यापार होता था। नमक, अनाज, कपड़ा, धातु, उससे निर्मित उत्पाद, पत्थर, लकड़ी, जड़ी बूटी, इन सभी का आयात निर्यात किया जाता था और व्यापार एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व था जो कि लोगों के बीच आपस में कार्यकलाप और संचार करने का माध्यम था। तो ये थी पूरी व्यापार प्रणाली जो उस समय पे थी। आरंभिक सभ्यता जो थी भारत इतिहास के 600 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी के बीच। और ये देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इस समय सिक्कों का प्रयोग प्रारंभ हो गया था। लोगों ने समझ लिया था कि मुद्रा का आदान प्रदान किस प्रकार से किया जाए और उसके बदले में सामान लिया जाए, दिया जाए, और इससे व्यापार बहुत अधिक बढ़ गया था। हड़प्पा सभ्यता हमने देखा था कि मुद्रा इत्यादि नहीं दिखाई दिए हैं, उस समय पे वस्तु विनिमय होता था, लेकिन धीरे धीरे 600 ईसा पूर्व आते आते लोगों ने सिक्का इत्यादि का प्रयोग करना सीख लिया था और धीरे धीरे सोने के सिक्के पहले प्रयोग किए जाते थे और धीरे धीरे तांबे इत्यादि के सिक्के का भी प्रचलन आ गया था। तो ये था व्यापार के संबंध में। तो आज के लिए इतना ही साथियों, आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक अवश्य करिए, साथ ही हमारे चैनल को Subscribe करिए, हमारे वीडियो जरूर अपने साथियों मित्रों के साथ शेयर करिए, कमेंट जरूर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद, नमस्कार।